जैह हिंद प्यारे जाती इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF Head Consultor Minister की Exam Date के बारे में चाहें वो आपकी 2019 की बरती हो या 2022 की बरती हो और 2022 वाले इसलिए परिशान है कि 2019 की Examination नहीं हुआ है तो 2022 का कब होगा तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो इस वीडियो का आप लाज तक ध्यान से ज़रूर देखें और वीडियो पो संद आए तो वीडियो को लाइक शेर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वेला आइक प्रेस कर लें ताकि future में आने आपकी भरती किसी भी कंडिशन में कैंसल तो नहीं होने वाली क्योंकि 2019 वाली अगर भरती कैंसल होने होती तो 2022 का recruitment नहीं निकाला जाता आप सभी जानते हैं उस भरती को cancels करने के बाद ही 2020 का recruitment आपका जारी होता और 2022 वाली अगर भरती कैंसल करनी ही होती तो 2019 वाली को भी कैंसल करते देते और 2022 वाली को भी कैंसल कर देते दोनों भरतियों को अभी तक चलाने का घसीटने का कोई मदलम नहीं निकलता क्योंकि 2-3 बार इसकी examination जो date है वो भी final हुई है लेकिन किनी कारण से हरवार 2019 की जो date है वो postpone हो गई है 2022 की इसलिए नहीं हो पारी क्योंकि 2019 की नहीं हो पारी तो इसी के चक्कर में इसकी भी date केच रही है तो इस बज़े से आपको ये चीज़ तो एकदम से clear होनी चाहिए कि आपका exam cancel नहीं होगा यानि कि भरती रद नहीं होगी बस आगे जो delay हो रहा है वो आप सभी को पताईए कि जो चल रहा है फिलाल अब लेकिन इसके बाद बात आ जाती है कि कब तक हमारा examination conduct हो सकता है जिससे के हम आगे की तैयारी करें और दिमाग में जो फाल्तु की चीज़े चल रहे हैं वो खतम हो जिससे की आगे बढ़े हो जाएगा आप सभी दिख सकते हैं 1850 2030 से 25 2030 तक उनका डीवी चलेगा तो वह भी सारी चीज़ें यहां पे क्लियर हो गी है वह एक्जामनेशन डेपार्टमेंटल एक्जामनेशन है लिप्टे डेपार्टमेंट कंपटेटिव एक्जाम 2021 वाली भरती थी वो भी काफी दिन से पैंडिंग पड़ी हुई थी अब ऐसे मैं बात करूं तो यहां पे CISF की कोई एक भरती नहीं है नोने बहुत सारी भरती भसा लियें जिसमेंस से अगर मैं बात करूं तो एक आपकी हो जाएगी HCM 2019 इसके बाद अगर मैं बात करूं तो एक आपकी हो जाएगी Fireman और इस नहीं पूरी चार भरतियां LC हैं जिनके examination conduct होना बाकी है तो examination होना conduct बाकी है और अभी आप ये समझेए कि 2019 वाली भरती का यता पता नहीं है तो कब fireman होगा, कब HCM 2022 होगा और कब tradesman होगा यानि कि 4 भरतियां यहां पे लगातर फसी हुई है यह इसका order है भरतियों का जिसके examination पहले होना चाहिए यानि कि सबसे पहले आपका HCM top priority पर आता है फिर आपका आता है fireman बड़ मैं आपको बता दू कि fireman से पहले possible है कि आपका HCM 2022 हो जाए मतलब possibility है मैं 100% confirm होके नहीं कह रहा हूँ क्योंकि HCM बाले को थोड़ा सा यह priority पर रखेंगे बड़ हो भी सकता है कि आपका fireman हो जाए लेकिन मैं आपको जो संभावना है वो आपको यहां पर बता रहा हूँ इसके बाद होगा आपका tradesman का exam तो यह चार भरती आएं तो देखो मैं आपको एक चीज़ यहां पर बताऊं छोटी सी कि अगर आप आराम से एकदम relax होके बैठे हो कि आराम से जब इसका examination होगा हमें बहुत time पहले पता चल जाएगी तो यह आपकी सबसे बड़ी गलत फहिम यहां आप सभी को बता दे कि आपका चाहें HCM 2019 हो या fireman हो या HCM 2022 या tradesman आपकी examination date के लिए मैं आपको बता रहूं कि within 30 days यानि कि जब आपका examination होगा तो maximum आपको 30 दिन पहले पता चलेगी maximum बता रहूं मनलब हो सकता है कि 20 दिन के बाद ही आपको जैसे कि आज बोल लिया जाए और आज से 20 दिन बाद आपका examination start हो जाए इस तरीके से process होगा क्योंकि यहां पे जो सबसे main दिक्कत रही थी वो रही थी आप सभी को पता है बजट की क्योंकि recruitment के लिए जो भरतियां conduct करवानी थी उसके लिए CISF के पास बजट खतम हो गया था क्योंकि एक भरतियां conduct नहीं करवानी अब CISF को चार examination conduct करवाने हैं जिसके लिए बजट नहीं था क्योंकि यहां पे जितना बजट था अब यहां पे tradesman में यूज कर लिया है इनोंने recruitment कराने में PST and PET में अब यहां पे इन सभी भरतियों के लिए बजट के लिए प्रस्ता भीजा गया है कि इन सभी भरतियों के लिए बजट जब आपका आएगा और अगर मैं बजट की बात करूँ कि बजट आपका कब तक आजाएगा तो आप सभी को बता दूँ मिड जून ठीक है मिड जून में यह जो प्रस्ता भेजा गया है पूरा MHA की तरफ से उने जो भी यहां पे ऐलोगेट होगा जो भी बजट ऐलोगेट होगा उस बजट में जितनी भरतियों के examination conduct करवाई जा सकते हैं वो सभी examination conduct हो जाएंगे तो इस according अगर हम माने तो कि अगर आपका mid जून में अगर बजट मिल जाता है mid जून में तो आप यह मान के चलिएगा कि जूलाई में आपकी examination होने की 99% possibility है तो इसके according आप अपने mindset को तयार करिए कि आपके जूलाई में आपके examination start हो जाएंगे और जब आपका जूलाई मे एक exam start होगा तो आप याद रखना कि सभी examination continue आप सभी के होंगे क्योंकि आप सभी ने देखा है कि इनके पास अगर budget था तो इन्होंने PST और PET में देरी नहीं की यानि भड़ती निकलती है और उसके तुरंत बाद ये PST और PET कंडेक्ट करवा देते हैं इसी तरीके से जब इनके पास budget होगा तो ये written examination भी लगातार आपके करवाएंगे और इसमें कोई दोराय नहीं है क्योंकि इन्होंने PST PET में कहीं भी delay नहीं किया है तो आपके इस process में भी ये delay नहीं होगा और आप सभी को बता दें कि ये भड़ती जो attack रही है सिर्फ और सिर्फ यहां पे written examination म में time लग रहा है और जब आपके एक बार ये written examination होने लगे तो आपकी भड़तीयां बहुती speed से complete होंगी इस वाद को याद रखना क्योंकि उसके बाद पूरा जो काम रह जाएगा वो केवल और केवल CISF कर रह जाएगा जो CISF अपने examination से conduct करवा सकता है सारी चीजे तो इस constable 19 वाली गरती हैं 22 वाली की कर रहे हैं दोनों तीनों चारों जो भी examination आपके होने वाले हैं सभी examination की तयारी continue करते रहे हैं अगर आपको mock test चाहिए तो वीडियो को description में आप सभी को link दिया गया है वहाँ से आप CISF या ट्रेट स्वेन या fireman वाले mock test purchase कर सकते हैं link वीडिय Hindi English दोनों में mock test आप सभी को मिल जाएंगे और अपनी examination की तयारी आप कर सकते हैं Hindi English दोनों भासां में उपलब दे तो जैसे चाहिए आप वहां से जाके ले सकते हैं तो पूरी जो भी चीज़ें है जो भी possibility हैं वो मैं आपको बता दिया फाल्दू की कोई भी चीज बताने क कोई मतलब है नहीं तो जो भी मेरे पास information उसके according आपको mid June में budget CSF के पास आ जाएगा और इसके बाद July में आपकी examination होना start हो जाएंगे तो फटा वर्जे अपनी तयारी में जुट जाएए बाकी का जो भी process होगा आगे भी आपको इसी दरीकी की update मिलती रहेगी इसके लिए कम से कम आपको information तो मिलती रहेगी मिलेंगे नेक्स वीडियो में तो thank you for watching जैह हैं जाएगे तो फटा वर्जे अपनी तयारी में जुट जाएए बाकी का जो भी process होगा आगे भी आपको इसी दरीकी की update मिलती रहेगी इसके लिए चैनल को subscribe आप जरू कर लें क्योंकि आपक कम आपको information तो मिल